2024 के लोकसभा चुनाव संपन्न हो गए, नई सरकार भी बन चुकी है और हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पहला विदेशी दौरा भी पूरा कर लिया। अब प्रधानमंत्री जी को फुर्सत है और वो प्रशासनिक और कर्मचारियों और पेंशनर्स के हित में निर्णय लेंगे, क्योंकि जो डिपार्टमेंट है, पेंशन डिपार्टमेंट नरेंद्र मोदी जी ने खुद रखा है। कहीं ना कहीं पेंशनर्स में नाराज़गी थी और उस नाराज़गी को दूर करने के लिए मोदी जी अब कड़े फैसले लेंगे और उन फैसलों से कहीं ना कहीं पेंशनर्स को फ़ायदा होगा, कर्मचारियों को फ़ायदा होगा। मौजूदा समय में सबसे बड़ी मांग है आठवें वेतन आयोग की गठन को लेकर। तो अब एक ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, आठवें वेतन आयोग को लेकर आ गई बड़ी खुशखबरी। आठवें वेतन पर वित्त मंत्री का प्रस्ताव। देखिए, अभी अभी ये खबर आई है। वेतन भत्ते और पेंशन की समीक्षा के लिए आठवें वेतन आयोग का गठन, वित्त मंत्री का प्रस्ताव। 14 जून 2024 की यह खबर है। सातवें केंद्रीय वेतन आयोग की सिफारिशों को 1 जनवरी 2016 से लागू किया गया था, लेकिन इस वेतन आयोग में कर्मचारियों की कई महत्वपूर्ण मांगे हैं वो पूरी नहीं हुई। वर्तमान की आर्थिक स्थिति और बढ़ती महंगाई को देखते हुए आठवें वेतन आयोग का गठन आवश्यक हो गया है, ताकि केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशनर्स के वेतन भत्ते और पेंशन की पुनः समीक्षा की जा सके। स्टाफ साइड ने सातवें वेतन आयोग और इसके बाद भारत सरकार से 1 जनवरी 2016 को न्यूनतम वेतन छब्बीस हज़ार रुपये प्रति माह करने की मांग की थी, जिसे केंद्र सरकार ने खारिज कर दिया था। सातवें वेतन आयोग में केंद्र सरकार ने न्यूनतम वेतन अठारह हज़ार रुपये प्रति माह रखा, जो कि कर्मचारियों की अपेक्षाओं से काफ़ी नीचे था। इसके अलावा 3.68% फिटमेंट फैक्टर की मांग सातवें पे कमीशन में केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए की गई थी, जिसको भी सरकार ने नज़रअंदाज कर दिया। तो पेंशनर्स और कर्मचारियों ने 4 जून 2024 को जो नतीजा आया है उसमें भी सरकार को नज़रअंदाज कर दिया था। और इसी के बाद अब सरकार अलर्ट हुई है, कर्मचारियों और पेंशनर्स को खुश करने के लिए लगी हुई है। सातवें वेतन आयोग में मांग की गई थी कि फिटमेंट फैक्टर 3.68 दिया जाए, जो कि बनता भी था, लेकिन सरकार ने कर्मचारियों और पेंशनर्स को नज़रअंदाज करते हुए केवल 2.57 फिटमेंट फैक्टर की सिफारिश की, जिससे कर्मचारियों को असंतोष भी हुआ और कर्मचारियों को सैलरी और पेंशन में भारी नुकसान भी हुआ।
तो कर्मचारियों की जो नाराज़गी है और हड़ताल की जो चेतावनी दी गई थी, इसके बारे में सातवें वेतन आयोग की प्रतिकूल सिफारिशों से नाराज़ होकर राष्ट्रीय परिषद जेसीएम के घटक संगठनों ने न्यूनतम वेतन और फिटमेंट फैक्टर की समीक्षा की मांग के साथ सरकार को हड़ताल का नोटिस दिया था। सरकार ने श्री राजनाथ सिंह गृह मंत्री, स्वर्गीय अरुण जेटली तत्कालीन वित्त मंत्री, श्री सुरेश प्रभु तत्कालीन रेल मंत्री और श्री मनोज सिन्हा जो उस समय राज्य रेल मंत्री थे, उनकी अध्यक्षता में मंत्रियों की एक कमेटी बिठाई ताकि स्टाफ साइड यानी जेसीएम के साथ बातचीत की जा सके। उसके बाद चर्चा की गई और सरकार ने फिटमेंट और न्यूनतम वेतन बढ़ाने का आश्वासन भी दिया था, जिसके कारण हड़ताल को स्थगित कर दिया गया। पर दुर्भाग्य से सरकार द्वारा न्यूनतम वेतन और फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने के लिए कोई भी सकारात्मक कदम अभी तक नहीं उठाया है। और अब समय आ चुका है आठवें पे कमीशन का। तो महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी और वास्तविकता में बहुत ज़्यादा अंतर है। आपने छठे पे कमीशन में देखा होगा तो सातवां पे कमीशन आते आते जो महंगाई दर और महंगाई भत्ता है वो 100 परसेंट को क्रॉस कर चुका था। लेकिन इस बार आप देखें सातवां पे कमीशन आया हुआ है, आठवें पे कमीशन का डेढ़ साल के बाद इंतजार है, लेकिन जो महंगाई भत्ता है वो केवल 50 परसेंट ही पहुंचा है। यानी छठे पे कमीशन के बजाय सातवें पे कमीशन में जो महंगाई भत्ता और महंगाई दर है वो आधी ही बढ़ी है। महंगाई भत्ता कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को वास्तविक मुद्रास्फीति की तुलना में कम प्रदान किया जा रहा है। महंगाई बहुत ज़्यादा है, लेकिन सरकार जो डीएडीआर है वो कर्मचारियों और पेंशनर्स को बहुत ही कम दे रही है। 2016 से 2023 तक जो आवश्यक उपभोग वाली वस्तुएं हैं उनकी कीमतों में 80 परसेंट से अधिक वृद्धि हुई है, जबकि 1 जनवरी 2024 तक केवल 50 परसेंट डीए प्रदान किया जा रहा है। इस कारण से कर्मचारियों को वास्तविक मूल्य वृद्धि का पूरा लाभ नहीं मिल रहा है। सरकार को भी यदि यहाँ पे इस समय डीएडीआर जैसा कि 80 परसेंट जो घरेलू उपभोग की चीज़ों में वृद्धि हुई है, तो डीएडीआर की जो दर है वो भी 80 परसेंट कम से कम होनी चाहिए थी। तो सरकार ने क्या किया, 80 परसेंट डी को तो नहीं किया, लेकिन डीएडीआर में जो पैसा बचाया, साथ ही साथ दूसरी योजनाओं से जो सरकार का राजस्व था उसमें खूब वृद्धि की। 2015 से 2023 तक केंद्रीय सरकार का राजस्व दुगना हो गया है। 2022-23 में आयकर और जीएसटी संग्रह में भी उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। इनकम टैक्स कलेक्शन नौ लाख साठ हज़ार सात सौ चौंसठ करोड़ रुपए रहा है। वहीं पे जो इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है वो तेरह पॉइंट बयासी लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गया। इससे साफ होता है कि सरकार की भुगतान क्षमता बढ़ चुकी है और अब वे कर्मचारियों को अधिक वेतन और भत्ते भी दे सकती है। कोरोना काल में 18 महीने का डीएडीआर भी रोका गया था और मौजूदा समय में सरकार की इतनी कैपेसिटी है कि 18 महीने क्या 36 महीने का डीएडीआर भी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स को भुगतान कर सकती है। लेकिन सरकार की मंशा लोकसभा चुनाव 2024 से पहले कुछ और थी और अब सरकार की मंशा बदल रही है, जिसमें यदि केंद्रीय कर्मचारियों और संगठनों द्वारा इस मांग को सही तरीके से उठाया जाए कि 18 महीने का डीए डीआर का भुगतान भी किया जाए तो सरकार को मजबूर होकर करना पड़ेगा। अब दूसरी तरफ जितने भी जो सरकारी विभाग हैं उनमें कर्मचारियों की संख्या में तो कमी हो रही है, लेकिन जो कार्यरत कर्मचारी है उनके ऊपर वो काम का बोझ बढ़ रहा है। पिछले दशक में केंद्रीय सरकारी कर्मचारियों की संख्या लगभग 10 लाख रिक्तियों के साथ कम हो गई, यानी 10 लाख कर्मचारी केंद्र सरकार में कम हो गए। मौजूदा कर्मचारियों पर कार्य का दबाव बढ़ गया। 2020-21 में केंद्रीय सरकार कर्मचारियों के वेतन और भत्तों पर खर्च कुल राजस्व व्यय का केवल 7.29% था, यानी यदि 100% बजट को माने तो जो सरकारी कर्मचारियों का वेतन है उस पर सरकार ने केवल 7.29% ही खर्च किया, जबकि पेंशन भोगियों पर यह खर्च केवल 4% था। दूसरी तरफ जो हमारे सेना के जवान हैं उनका देखें तो रिटायरमेंट पे रोक लगा दी, इसका मतलब पेंशन का खर्चा कम हो गया, और भर्ती पे रोक लगा दी, इसका मतलब कर्मचारियों की जो तनख्वाह है उसका खर्चा कम हो गया। सरकार ने हर महकमे में, हर विभाग में, हर मंत्रालय में अपनी जो चाल है वो चली है, लेकिन वो चाल फिसड्डी साबित हुई। अब सरकार को जो पैसा बचाया था वही अब खर्च करना पड़ेगा, नहीं तो जो 2029 में कर्मचारी और पेंशनर्स है वो अपना अपना रंग दिखा देंगे। तो इससे पहले जो भी सरकार ने विश्वासघात कर्मचारियों और पेंशनर्स के साथ किया है, लेकिन अब समय आ चुका है कि आठवें वेतन आयोग की घोषणा करें। स्टाफ साइड के सचिव मिश्रा जी ने कहा है कि आज की बदलती आर्थिक परिस्थितियों और महंगाई को ध्यान में रखते हुए आठवें केंद्रीय वेतन आयोग का गठन बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो गया है। इस आयोग द्वारा वेतन, भत्ते और पेंशन की समीक्षा कर कर्मचारियों की आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाया जा सकता है। ये न केवल कर्मचारियों के जीवन स्तर को ऊंचा उठाएगा, बल्कि उन्हें अपने कार्यों के प्रति अधिक प्रेरित करेगा। साथ ही साथ कर्मचारियों की एक और मांग है, न्यू पेंशन स्कीम यानी national pension scheme को स्क्रैप करें, ख़त्म करें और old pension scheme को लागू करें। स्टाफ साइड के सचिव मिश्रा जी ने कहा कि 20 लाख से अधिक केंद्रीय सरकारी कर्मचारी राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के तहत आते हैं और हर महीने अपने बेसिक वेतन और डीए का 10% एनपीएस में योगदान करते हैं, जिससे उनके वास्तविक वेतन में कमी होती है। सरकार ने अब तक एनपीएस को ख़त्म करने और सीसीएस पेंशन नियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने की मांग को स्वीकार नहीं किया है। इससे कर्मचारियों में असंतोष बढ़ता जा रहा है और ये उनकी आर्थिक सुरक्षा को भी प्रभावित कर रहा है।
स्टाफ साइड के सचिव मिश्रा जी ने आगे कहा कि आर्थिक परिस्थितियों, मुद्रास्फीति और कर्मचारियों की घटती संख्या को देखते हुए आठवें केंद्रीय वेतन आयोग का गठन अब बहुत ज़्यादा आवश्यक हो चुका है। ये आयोग वेतन, भत्ते और पेंशन की समीक्षा कर कर्मचारियों और पेंशनर्स की आर्थिक स्थिति को सुधारने में सहायक होगा। ये समय की मांग है कि सरकार इस पर तुरंत ध्यान दे और आवश्यक कदम उठाएं और अभी से ही आठवें वेतन आयोग का गठन कर दें, ताकि समय रहते हुए आठवां वेतन आयोग सभी फैक्ट और फाइंडिंग कर सके, अपनी रिकमेंडेशन बना सके और सरकार को समय पे भेज सके। तो इस प्रकार काफ़ी पहलुओं को यहाँ पे शामिल किया गया है। उपरोक्त सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए स्टाफ साइड के सचिव मिश्रा जी ने वित्त मंत्री से तत्काल प्रभाव से आठवें वेतन आयोग के गठन करने की मांग कर दी है। उनका कहना है कि अब समय आ गया है कि सरकार तुरंत आठवें केंद्रीय वेतन आयोग का गठन करें। इससे न केवल कर्मचारियों के आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, बल्कि वे अपने कर्तव्यों को और भी अधिक उत्साह के साथ पूरा करेंगे। सरकार से अनुरोध है कि वे इस पर ध्यान दें, ध्यान दें, ध्यान दें और आवश्यक कदम कर्मचारियों और पेंशनर्स के हित में उठाएं और आठवें वेतन आयोग को गठित कर दें ताकि समय पे वो लागू हो सके। और जिस प्रकार सातवें पे कमीशन में फिटमेंट फैक्टर 3.68 की मांग की थी और 2.57 दिया गया था, तो वो एक बड़ी एनोमली है। उस फिटमेंट फैक्टर में जितना वेतन और पेंशन कम बढ़ाया गया था उसको आठवें वेतन आयोग में जोड़ के बढ़ाए। आठवें वेतन आयोग में फिर से कर्मचारी और पेंशनर्स मांग कर रहे हैं कि 3.68 फैक्टर दिया जाए। वो सरकार इस बार यदि नहीं देगी तो कर्मचारी और पेंशनर्स इतने नासमझ नहीं है कि इनके साथ में लगातार विश्वासघात हो और वो चुप बैठ जाए। तो दोस्तों, आपका इसके बारे में क्या कहना है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स के जरिए ज़रूर रखें और इस मांग को वित्त मंत्री तक पहुंचाएं, वित्त मंत्रालय तक पहुंचाएं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।